नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, आज है अप्रैल की 22 तारीख और वार है सोमवार और दोपहर के एक बज रहा है और धूप काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो रही है। तो दोस्तों, आज हम दिन में एक बजे ही छत के ऊपर आ गए हैं क्योंकि पिछले दो दिनों से किसी कारणवश हमारे पौधों में पानी नहीं डाल पाए थे, इसलिए प्लांट सारे काफ़ी ज़्यादा मुरझा रहे थे क्योंकि अप्रैल के महीने में धूप बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो जाती है और इसलिए आज हमें दोपहर के टाइम ही छत के ऊपर पानी डालने के लिए आना पड़ा। वैसे तो हम रोज़ ही शाम के टाइम जो है पाँच बजे के बाद छः बजे करीब छत के ऊपर आते हैं और सभी पौधों में पानी डाल के जाते हैं। और दोस्तों, इस वक्त तो धूप बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही है, बिल्कुल धूप में रुका भी नहीं जा रहा है। वैसे हमने पानी तो डाल दिया है और अब शाम को भी शायद कहीं जाना पड़ जाए तो इसलिए आज हमने दिन में ही पानी डाल दिया है। तो दोस्तों, आज का वीडियो है हमारा कि हम अपने मेन गेट के बाहर कौन-कौन से पौधों को लगा सकते हैं और ये पौधे जो है बहुत ही हार्डी प्लांट होते हैं। ये प्लांट ऐसे हैं कि इनको ना तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, ना ही इनको खाद की ज़रूरत होती है, ना ही ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत होती है और धूप का भी इन पौधों के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ता है। तो दोस्तों, अगर आप जैसे सेक्टरों में रहते हैं तो सेक्टर के बाहर क्या है कि हमें ग्रीन बेल्ट मिलती है और ग्रीन बेल्ट में हम इन पौधों को अपने घर के बाहर लगा सकते हैं। और दोस्तों, ऐसे ही आज हम 10 के करीब पौधों के बारे में बताएँगे। तो दोस्तों, सबसे पहला प्लांट हमारा कनेर का प्लांट है। तो कनेर में जैसे कई वैरायटी आती हैं, ये हमारी डॉफ वैरायटी है। तो डॉफ वैरायटी हो, लार्ज वैरायटी हो, मीडियम वैरायटी हो, कोई सी भी वैरायटी हो, आप कनेर के पौधे को बिल्कुल अपने घर के बाहर लगा सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि कनेर के प्लांट रोड के डिवाइडर पे लगे रहते हैं और वहाँ पर इनकी कौन देखभाल करता है, कोई भी नहीं। सिर्फ इनको जब लगाया जाता है एक दो बार ही इनमें पानी डाला जाता है, उसके बाद ये पौधे जो है बारिश के पानी के भरोसे ही रहते हैं। जब इनमें बारिश आती है तो इनमें पानी डलता है और वहाँ पर इनको खाद भी कोई नहीं डालता है और बिल्कुल ओपन में लगे रहते हैं, फुल सनलाइट में लगे रहते हैं। तो दोस्तों, कनेर के पौधे को आप बिल्कुल अपने मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं। और अगला प्लांट हमारा जटरोफा का प्लांट है। तो जटरोफा में फ्लावर आते हैं, बहुत सुंदर, ये पिंक कलर के बन जाते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। तो दोस्तों, मेन गेट के बाहर अगर आपको प्लांट लगाना है तो बिल्कुल जटरोफा के प्लांट को भी आप लगा सकते हैं। ये प्लांट भी ऐसा है कि इसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, ना खाद की और ना आ, इसमें ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत होती है। फुल सनलाइट में बहुत ही आसानी से चल जाता है। और अगला प्लांट है हमारा बोगनविला का प्लांट। तो बोगनविला में कई कलर आते हैं, वैरायटी आती हैं, डॉफ वैरायटी आती है, लार्ज वैरायटी आती है, वाइन वैरायटी, बुश वैरायटी। तो आप बोगनविला की कोई सी वैरायटी को अपने घर के बाहर लगा सकते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इसकी तो हम जितनी कम देखभाल करते हैं उतने ही ज़्यादा इसमें फ्लावर आते हैं, जितना कम पानी डालते हैं उतने ही ज़्यादा इसमें फ्लावर आते हैं। और दोस्तों, अगला प्लांट हमारा यूफोरबिया मिली का प्लांट है। तो ये कैक्टस फैमिली का प्लांट होता है और इसमें कई कलर के फ्लावर आते हैं। तो दोस्तों, ये इस तरह के इसमें फ्लावर आए हुए हैं, येलो कलर के भी आते हैं, पिंक, रेड, कई कलर के आते हैं। तो इस प्लांट को भी आप अपने मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं। और दोस्तों, इन पौधों को जो है जानवर भी नहीं खाते हैं, तो ये आपके घर के बाहर बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाते हैं। और अगला प्लांट है हमारा चंपा का प्लांट या प्लूमेरिया का प्लांट। तो इसमें बंच में फ्लावर आते हैं, इसमें कई रंगों में आते हैं, पिंक, रेड आते हैं और ये शायद मल्टी कलर इसमें आते हैं। तो अभी तो इसमें शायद नहीं खिल रहे हैं, ये फ्लावर शायद खिल के बंद हो गया है। तो इस प्लांट को भी आप बिल्कुल अपने मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं, बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। इस प्लांट को भी पानी की बहुत ही कम ज़रूरत होती है और छोटे गमले में या ज़मीन में आप इसको बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है, तो इस प्लांट को भी आप अपने घर के बाहर लगा सकते हैं। इसमें सुंदर सुंदर फ्लावर भी होते हैं, आते हैं। और दोस्तों, ये प्लांट थोड़ा सा जो है जहरीला होता है, जिसके कारण इस पौधे को जानवर नहीं खाते हैं। और अगला प्लांट हमारा कैना लिली का प्लांट है। तो कैना लिली का प्लांट भी बहुत सुंदर फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसमें भी रेड कलर आता है, ऑरेंज और येलो कलर आता है और इसमें से नीचे से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। और अगर आप एक प्लांट इसका लगा दोगे तो आपके घर के बाहर ढेरों प्लांट बन जाएँगे, क्योंकि नीचे से इसमें से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। और दोस्तों, ये प्लांट भी मेन गेट के बाहर लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया पौधा है। अगर आपके घर के बाहर जगह है तो इस प्लांट को भी आप बिल्कुल जगह दें। और अगली है हमारी ये टिकोमा की वाइन। तो इसमें बंच में फ्लावर आते हैं। फ़िलहाल इसमें फ्लावर नहीं आ रहे हैं क्योंकि हमने इसकी कटाई छटाई कर दी थी। तो अब इसमें नई ग्रोथ हुई है तो कुछ दिनों में इसमें फ्लावर आ जाएँगे। बंच में फ्लावर आते हैं, इसमें कई रंगों के फ्लावर आते हैं, ऑरेंज कलर, येलो कलर और एक और कलर आता है शायद पीच कलर। तो इसको भी आप बिल्कुल अपने मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं और फिर इसको रेलिंग वगैरह पर चढ़ा देंगे तो इसके लटके हुए फ्लावर बहुत ही सुंदर लगेंगे। तो इस वाइन को भी आप बिल्कुल मेन गेट के बाहर लगाएँ। और दोस्तों अगला प्लांट है ये हमारी मधुमालती की वाइन या फिर बुश प्लांट ले लें, तो कोई सी भी वैरायटी को आप बिल्कुल मेन गेट के बाहर लगाएँ। इसमें बंच में फ्लावर आते हैं तो ये बिल्कुल जो है विंटर सीजन में डोरमेंसी में चली जाती है, लेकिन फरवरी का महीना जैसे ही शुरू होता है, थोड़ी सी गर्मियाँ शुरू होती हैं तो इसमें नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। तो दोस्तों इस प्लांट को भी बिल्कुल आप इसको मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं। बहुत हार्डी वाइन होती है और बंच में फ्लावर देती है। और अगली है हमारी अलमांडा की वाइन। तो अलमांडा में भी इसमें येलो कलर के फ्लावर आते हैं, एक पीच कलर के फ्लावर आते हैं, बंच में फ्लावर आते हैं। तो बिल्कुल आप अलमांडा की वाइन को भी अपने मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं। बहुत ही हार्डी वाइन होती है और कटिंग से बहुत ही आसानी से ये लग जाती है। और दोस्तों अगला प्लांट है हमारा देसी हिबिस्कस। तो हाइब्रिड हिबिस्कस की तो देखभाल करनी पड़ती है, लेकिन ये देसी हिबिस्कस है। तो देसी हिबिस्कस में आप कोई सा भी कलर ले लें, रेड कलर ले लें, वाइट कलर या फिर पिंक कलर, तो कोई से भी कलर के आप देसी हिबिस्कस को घर के बाहर लगा सकते हैं। ये प्लांट भी हार्डी प्लांट होता है और कम देखभाल में बहुत आसानी से चल जाता है। और दोस्तों ये प्लांट भी कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। इसकी कटिंग को आप फरवरी मार्च के महीने में लगा सकते हैं। और अगला प्लांट है हमारा रात की रानी का प्लांट। तो रात की रानी में इस तरह के बंच में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं और सुबह के टाइम और दिन छिपने के बाद तो इनमें बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। तो दोस्तों बिल्कुल रात की रानी के पौधे को भी आप अपने घर के सामने लगा सकते हैं, मेन गेट के बाहर लगा सकते हैं। बहुत हार्डी प्लांट होता है और ये प्लांट भी कटिंग से बहुत ही आसानी से चल जाता है। तो दोस्तों, ये प्लांट सभी हार्डी प्लांट होते हैं, एक बार लगा देंगे तो फिर दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये कम देखभाल में, कम पानी में, बिना फर्टिलाइज़र के बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। और दोस्तों, ये पौधे ऐसे हैं कि इन पौधों को जानवर भी नहीं खाते हैं, इसलिए हमें ये भी डर नहीं है कि लगाएँगे तो जानवर खा जाएँगे और दोबारा से हमें लगाने पड़ेंगे, तो इन पौधों को जानवर नहीं खाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी।